नमस्कार दोस्तों, Elec Engineer में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप AC voltage कितनी आ रही है आपकी लाइन में, वो multimeter से या clamp meter से आप कैसे चेक कर सकते हैं। तो हम दो चीज़ें चेक करेंगे। एक तो आपके इस तरह का जो प्लग पॉइंट होता है उसके अंदर डायरेक्टली कितना वोल्टेज आ रहा है, और एक जैसे आपने कोई लाइट लगा रखी है, जैसे मैंने यहाँ पे ये एक लाइट लगा रखी है, तो इस लाइट में कितना करंट जा रहा है, ये मैंने यहाँ पे इस तरीके से ये जोड़ा हुआ है एसी में। आ, ये थोड़ा खतरनाक हो सकता है इस तरह का मामला, लेकिन उसमें कितनी लाइट जा रही है वो भी हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं multimeter से। आ, multimeter में एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको हमेशा देखनी है और ध्यान रखनी है वो ये कि क्या आपका वोल्टेज डीसी, ये देखिए ये वी के आगे जो डैश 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 और ऊपर एक लाइन खींची है, ये डीसी का साइन होता है, और ये वी के आगे जो टिल्डा बना हुआ है या साइन वेव भी बोल सकते हैं, ये एसी का साइन होता है। तो किसी में ये V straight line and V tilde अलग अलग हो सकता है, किसी में जो है ये V tilde और V straight line यानी V voltage DC या वोल्ट्स एसी, ये एक ही में हो सकता है। तो इस तरह का हो तो आपको सेलेक्ट करना पड़ता है, कैसे करते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो आपको क्या करना है, पहली बात तो ये जो टिल्डा वाला जो साइन होता है इसे एसी बोलते हैं। इसमें आपके दो वोल्टेज हैं, एक 600 वोल्ट है और एक 200 वोल्ट है। यदि आपको मालूम है कि आपके जो भी सिस्टम में आप चेक करने वाले हैं उसमें वोल्टेज 200 से कम है तो आप 200 में रखें। अगर आपको लगता है कि 200 से ज्यादा है तो आप 600 में रखें। अगर आपको नहीं मालूम है कि वोल्टेज है कितना एसी में तो भी आप 600 से ही ट्राई करें। जैसे अगर आप मान लीजिए अमेरिका में हैं तो वहाँ पे 120 वोल्ट आती है तो नॉर्मली आप इस पे चेक करेंगे। आप इंडिया में हैं 220 से 240 वोल्ट हमारे जो घरों में आती है तो वो इससे ज़्यादा होती है तो इसे हम यहाँ पे चेक करेंगे। तो आप V tilde यानी V AC वाला जो है उसमें 600 पे रख के और फिर आप क्या करेंगे, एसी में शॉक लगने का बहुत चांस होता है, तो ध्यान रखिए कहीं भी जब आप ये टच कर रहे हैं तो कहीं आपकी वायर में कोई कट ना हो जहां आपका हाथ लग जाए या, या गलती से आप ऐसे ना पकड़ें इनको, तो बहुत ज़्यादा चांस है शॉक लगने का, तो बी वेरी केयरफुल। और इन दो जो पॉइंट है आप इसमें डालेंगे, आ, इसमें जो है कुछ नेगेटिव और पॉजिटिव नहीं होता है, आ, सिर्फ न्यूट्रल और लाइव वायर होते हैं। तो आप ऐसे लगाएं या ऐसे लगाएं, वैल्यू आपको सेम ही मिलेगी। जैसे एग्जाम्पल के लिए देखिए, ये मैं यहाँ लगाता हूँ और ये मैं यहाँ लगाता हूँ और फिर मैं ये प्लग ऑन करता हूँ, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि 242 वोल्ट या 240 42 जो भी है ये वोल्टेज आ रही है। अब इसे मैं अगर उल्टा करके भी लगाऊंगा, इसको अगर मैं यहाँ लगा दूंगा और इसको अगर मैं यहाँ लगा दूंगा तो भी वोल्टेज में कोई फर्क नहीं है। लेकिन अगर आप इसे 200 पे रखेंगे तो आपको जो है वो आउट ऑफ रेंज का साइन आएगा। ये देखिए, ये जो साइन है ये है कि 200 से ज़्यादा वोल्टेज इसमें आ रही है, तो ये मेजर नहीं कर पा रहा, इसलिए आपको इसको 600 में रख के और फिर मेजर करना है, ठीक है। तो ये तो पहली चीज हो गई। दूसरी चीज जो है कि जब इस तरह से आप कोई भी पॉइंट लगाते हैं तो आपका जो केबल है वो कहीं भी जा रहा है और बीच में अगर इस तरह से कोई पॉइंट आपके पास अवेलेबल है जिसमें आप वोल्टेज चेक कर सकते हैं तो आप उसमें भी लगा के इस तरीके से आप वोल्टेज चेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी 241 टू 243 वोल्ट आ रही है, ये लाइट ब्लिंक करती है। तो आप कहीं भी केबल, जो दो केबल जा रहे हैं, आप उसमें कहीं भी अगर आपके पास जगह है लगाने का तो किसी भी दो पॉइंट पे आप लगा के और आप वोल्टेज चेक कर सकते हैं। तो ये हो गया इस तरह के स्टैंडर्ड जो multimeter है उससे, ठीक है। अब हम दूसरी बात करते हैं कि जो clamp meter जो होता है उसमें आपको क्या करना है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि इसमें V का यानी वोल्टेज का डीसी और एसी एक में ही है, तो आपको उसमें मूव करना है पहले। और इस तरह से आप यहां पे देखेंगे तो देखिए ये डीसी और एसी का साइन आता है, ये आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ये अभी डीसी आ रहा है और ये अभी एसी आ रहा है, तो ये AC voltage को जो है ऑटोमेटिक, ये देखिए आप यहाँ नीचे आपको ऑटो दिखाई दे रहा है, हैं? अगर ये वोल्टेज आपकी जो है वो ज़ीरो नहीं सेट हो तो आप जो है इसको दबा के ज़ीरो के पास आप वोल्टेज को ले जा सकते हैं, ठीक है। ये ज़ीरो वाला जो साइन है उससे वोल्टेज को आप ज़ीरो के पास लेके जाते हैं, एम्पियर को भी। तो ये जो है अभी एसी में आ गया है। अब हमें क्या करना है, वही एग्जैक्टली चीज जो हमने उसमें की थी वो का वही आपके सामने मैंने रखा है एसी में। इसके जो दो क्लैंप हैं वो बिल्कुल ऐसे कैसे, clamp meter में और इसमें कोई फर्क नहीं है, सिर्फ आपने सेलेक्ट करने का जो मेथड है वो आपका अलग-अलग हो सकता है। तो ये हम इसमें लगाते हैं, देखिए ऐसे, और ये आपको रीडिंग दे रहा है 246 वोल्ट। हम्म, तो 246 वोल्ट अभी एसी आ रहा है। देखिए ऊपर ये वी का साइन आ रहा है यानी वोल्ट्स, और ये एसी, और ये एसी के ये वाली जो रीडिंग है ये ट्रू आरएमएस मतलब बिल्कुल सच्ची रीडिंग है, 241 से 246 7 जो भी वैल्यू आ रही है। तो ये जो है वो तरीका है आपके वोल्टेज देखने का। सेम वे जैसे मैंने आपको पिछले बताया कि आप ये पॉइंट लगा के भी इसके बीच में जो भी आपके पास कहीं भी अगर दो जगह आपको ओपन वायर अगर मिलता है तो आप उससे इस तरीके से आप टेस्ट कर सकते हैं। देखिए 247। तो ये सिंपल सा तरीका है आपके लिए वोल्टेज चेक करना कि multimeter को वोल्टेज मोड में डालिए और जो भी दो पॉइंट हैं उस पर आप लगाइए। ध्यान रखिए शॉक लगने के बहुत चांस होते हैं, अगर आप कहीं ऐसे लीड में कहीं टच कर दें या कहीं से आपका वायर कट हो ऐसी जगह या ऐसी जगह तो आपको शॉक लग सकता है, तो थोड़ा सा संभल के काम कीजिए। So this is it guys. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो और ऐसे ही और वीडियो देखने हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye, take care, have a good day.